पहले मैंने Past Indefinite Tense पढ़ाया था और आज होगा Past Continuous Tense Past Continuous Tense का प्रियोग क्यों किया जाता है कि सिस्थिती में किया जाता है इसमें कार्य भूत काल में शुरू हुआ कुछ समय तक जारी रहा और भूत काल में ही समाप्थ हो गया इसका प्रियोग इसलिए किया जाता है कार्य भूत काल में शुरू हुआ कुछ समय तक जारी रहा और भूत काल में ही समाप्थ भी हो गया Past Continuous की पहचान यह है कि वाक्य के अंतों में रहा था रही थी रहे थे इत्यादी शब्दों का इस्तेमाल होता है इसमें ध्यान रखें आई के साथ वाज और यू के साथ वर का इस्तेमाल होता है अर्थाथ सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए वाज पिलस किरियार की फ़स्ट फार्म में आई एन जी और उसके बाद अब्जेक्ट आता है किरिया की फर्स्ट फार में ही आई एंजी का प्रियोग होता है यह में पहले ही बता चुका हो तो देखे बाद लिए इसका अफर्मेटिव सेंटेंस हमें बनाना है मैं किताब पढ़ रहा था आई वाज रीडिंग दबुक मैं किताब पढ़ रहा था तो आई तो करता है वाज सहाय किरिया है और मुख्य किरिया है रीड और इसमें आई एंजी का किरियोग होता है और यह किरिया की फर्स्ट फार्म है दबुक आपजेक्ट है आई वाज रीडिंग दबुक मैं किताब पढ़ रहा था और इसी का नेगेटिव वाक्य क्या होगा कि वाज के या वर के बाद नौट आयो इसमें सेंटेंस में देखिए आई वाज नौट रीडिan दवक अर्थात मैं किताब नहीं पढ़ रहा था अब इसी के इंटेरोगेटिव को अगर हम लें तो वाज का प्रयोग प्रारंभों में होगा वाक्य के प्रारंभ होगा वाज आई रीडिंग दवक क्या मैं किताब पढ़ रहा था क्या मैं किताब पढ़ रहा था और कुशन मार था इसके बाद यदि हम कुश्चन वर्ड का इस्तेमाल करें किसी भी कुश्चन वर्ड का इस्तेमाल करें मान लिया हम वाई का इस्तेमाल कर रहे हैं वाई वाई वाज आई रीडिंग दबो मैं किताब चो पढ़ रहा था वाई वाज आई रीडिंग डबूप मैं किताब क्यों पढ़ रहा था इस परकार पास्ट कंकीनियस टेंश में कार्य भूट काल में प्रारम होता है कुछ समय तक जारी रहता है और भूट काल में ही समापनी हो जाता है थैंक यू गरी मुच्छ